हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Rumana's kitchen. आज मैं आपके साथ pizza sauce की ऐसी रेसिपी शेयर करूँगी जो आपने बल्क में बनाकर भर भर के डब्बे भर भर के आप रख सकते हो। इसे आप ब्रेड के ऊपर स्प्रेड कीजिए, pizza की जो रोटी आती है उसके ऊपर स्प्रेड कीजिए एज अ pizza sauce, और ये चटनी के तौर पर कोई भी स्टार्टर के साथ सर्व कीजिए, ये बेस्ट जाती है। बहुत ही क्विक झटपट बन जाती है, आप सभी को बहुत ही पसंद आने वाली है ये। तो झटपट से रेसिपी देख लेते हैं।
यहाँ पर मैंने तीन टेबल स्पून के करीब ऑयल ले लिया है। इसमें थोड़ा ज़्यादा ही ऑयल डालना है क्योंकि हमें प्रिजर्व करके रखना है pizza sauce को। और एक बाउल अनियन ले ली है, करीबन ये दो अनियन है छोटी साइज़ की, इसे रफली चॉप कर लेना है। तीन छोटी साइज़ के टमाटर ले लिए हैं, इसे भी रफली चॉप कर लेना है। बस इसे थोड़ी देर के लिए हम मिक्स कर लेंगे। इसके बाद ये है गार्लिक, आठ से दस गार्लिक ले लेने हैं। इन सब चीज़ों को बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और उसे हल्का हल्का सी भून लेना है। अब यहाँ पर हम नमक ऐड कर देंगे। नमक स्वाद अनुसार यूज़ कर लेना है, ले, लेकिन हमें प्रिजर्व करके रखना है तो नमक की क्वांटिटी भी अच्छी ही डालनी है हमें। बस इसे थोड़ी देर के लिए ढककर हमें अच्छे से इसे पका लेना है। करीबन दस, दस से पंद्रह मिनट के लिए हमें पका लेना है। आप देख सकते हो टमाटर और प्याज ने उसका पानी रिलीज़ कर दिया है। अब हम यहाँ पर दूसरे मसाले ऐड कर देते हैं। ये है अजवाइन, हाफ टेबल स्पून के करीब है अजवाइन। इसे डालकर अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और ये है इटालियन सीजनिंग, वो भी हाफ टेबल स्पून के करीब है। इसमें ये सब सीजनिंग बहुत मैटर करते हैं। और यहाँ हाफ टेबल स्पून के करीब है ऑरिगेनो, उसे भी डालकर हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और ये है हाफ टेबल स्पून के करीब चिली फ्लेक्स, सब हाफ टेबल स्पून ही डालना है। अगर आप क्वांटिटी ज़्यादा यूज़ करते हो तो ज़्यादा यूज़ करना है, लेकिन मैंने यहाँ पर बहुत ही कम क्वांटिटी ली है। और ये है कश्मीरी रेड चिली पाउडर, यहाँ पर हम नॉर्मल चिली पाउडर बिल्कुल नहीं नाखेंगे। वन टेबल स्पून भरकर Kashmiri red chilli powder add कर दिया है, जिसमें तिखास तो नहीं होती लेकिन रेड कलर हमारा बहुत अच्छा आ जाएगा। इसमें हम फूड कलर बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे। अगर आपके पास कश्मीरी रेड चिली पाउडर नहीं है तो फूड कलर ऐड कर सकते हो और नॉर्मल चिली भी ऐड कर सकते हो। हमने इसमें चिली फ्लेक्स यूज़ किए हैं तो चिली पाउडर ना हो तो ध्यान से डालना। और ये है ketchup, वन टेबल स्पून भरकर tomato ketchup ऐड कर लेना है। बस इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। हमें इसे स्लो फ्लेम पर ही कुक करना है। फुल फ्लेम पर करोगे तो ये सब जल जाएगा। स्लो फ्लेम पर कर कर थोड़े पेशेंस के साथ हमें इसे बना लेना है। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा पानी ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैंने वन कप के करीब पानी ऐड कर दिया है।
और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसे ढक कर 10 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है, 10 से 15 मिनट के लिए। ये देखिए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और अब हम चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हो टमाटर, अनियन ये सब का देखिए सब कुछ गल चुका है, गार्लिक भी गल चुके हैं। बस इस पॉइंट पर हमें क्या करना है, इसे पहले देख लेना है कि बराबर कुक हो चुके हैं या नहीं। अगर कुक हो चुके हैं तो इसका गैस का फ्लेम बंद कर देना है और ठंडा होने के बाद मिक्सी जार में इसे डाल देना है। ये देखिए इसका कलर भी कितना अच्छा आया है। हमने फूड कलर नहीं डाला फिर भी देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है। बस इसे बहुत ही अच्छी तरीके से पीस लेना है, लम्स फ्री पीसना है देखिए। और ये देखिए ज़बरदस्त हमारा pizza sauce बन गया रेडी है। ये pizza sauce को आप pizza में यूज़ कर सकते हो, गार्लिक ब्रेड बनाओ तब भी यूज़ कर सकते हो, नॉर्मल सैंडविचेस वगैरह बनाते हो उसमें भी यूज़ कर सकते हो और ऐसे ही कोई भी फ्राई आइटम के साथ खाने के लिए भी एज अ चटनी के तौर पर भी यूज़ कर सकते हो। तो देख सकते हो आप कितना ज़बरदस्त हमारा pizza sauce बन गया रेडी है। तो बस आप भी मेरी रेसिपी से घर पर बनाइए और बाहर के pizza sauce को अवॉइड कीजिए। घर के सिंपल और फ्रेश इंग्रेडिएंट से आप pizza sauce बनाइए। अगर आज की रेसिपी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बस इसे कांच की बॉटल में भरकर रख देना है, ये बहुत दिनों तक ऐसा ही रहता है। इसकी सेल्फ लाइफ सिक्स मंथ है। Thank you for watching. अस्सलाम वालेकुम।